दोस्तो स्नैप चैट के इस कोर्स के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे स्नैप चैट क्या है, कम्प्लीट इंट्रोडक्शन देगे, कैसे शुरुवात हुई, इसका यूज क्या है, इसके बेनिफिट्स क्या है और बहुत कुछ आपको स्नैप चैट के बारे में जानने को मिलेगा, दोस्तो क्योंकि इस कोर्स में आप बहुत कुछ सीखने वाले हो, तो उससे पहले जानना जरूरी है उस प्लैटफॉर्म के बारे में, और उससे आप लोगों को क्या-क्या फायदे हो सकते हैं, आपके बिजनस को क्या-क्या फायदे हो सकते हैं, और क्या-क्या वीडियो के अंदर जानोंगे तो दोस्तों मैं हिटेश गुपता स्नैपशेट का है कोर्स आप लोगों के लिए लेकर आया हूं उमीद करता हूं आप लोग इससे अच्छे से सीखेंगे और इसको एपलाई करेंगे दोस्तों इसके साथ साथ अगर आप कंप्लीट डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहते हो तो आप सीख सकते हो हमारे चैनल से बिकाज अलड़ी चैनल पे एक हजार से जादा वीडियो जाने वाले एक साल में लगबग एक हजार और वीडियो तीस पेटिस ने सीरिज लेकर आ रहा हूं ताकि आप लोगों कोई इंडेफ्स लेने के लिए website marketingfundals.com पे आप जा सकते हो या call कर सकते हो तो दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे snapchat क्या है उसका introduction देंगे उसके बारे में कुछ facts बताएंगे आपको और इस post में आप क्या-क्या सीखोगे और इसके benefits सब बताएंगे तो दोस्तों what is snapchat? snapchat एक American Multimedia Instant Messaging App है ठीक है जो service develop करी गई है snapchat incorporation द्वारा one of the principal features of snapchat is that pictures and messages are usually only available for a short time before they come inaccessible to their recipients इसका मतलब यह है कि मानलीजे कि मैंने snapchat से किसी को message करा उसके snapchat पर तो वो जो feature जो उसको message मिला वो उसने अगर एक बार scene कर लिया तो उसके बाद वो message उसको दुबारा नहीं दिखेगा ठीक है और बहुत सर एक्साइटिंग features है इस app के बारे में हम पूरी पोस्त में सीखेंगे और आगे बढ़ते हैं when was it launched यह कब launch हुआ था तो दोस्तों तीन लोगों ने एक साथ काम करके कई महीनों में यह launch करा था snapchat जिसको उस समय काबो बोला जाता था और यह सिर्फ iOS operating system के लिए ही बना था जुलाई 8 2011 में बड़ दोस्तों उसके बाद 2012 में उसको दुबारा री नेम करा गया और snapchat इसका नाम रखा गया और snapchat का फिर android वर्जन भी रिलीज करा गया October 29 को 2012 तो दोस्तों इसकी global presence के बारे में सबस्ते हैं इंडिया इसका सबसे बड़ा user base है पूरे वर्ल्ड में उसके बाद second rank पे आता है United States और वाकी other country अब दोस्तों Snapchat के currently जो active users है daily active users है वो 293 million है पूरे all over world इंडिया में जो उसके audience है जो users है वो है 15 million users लगभग 116 million users है और United States में 23 million users है वाकी other country अब Snapchat क्यों इतना popular Snapchat's power to entice users to socialize on the app is extremely strong according to a study the top reasons users use Snapchat include talking to friends, sharing photos, playing around with lenses and filters and sharing videos देखा जाये तो यूथ है वो बहुत जादा enjoy करती है इसकी features की वरा से और इसकी अलग जो पहचान बनी है उसकी वरा से इसलिए बहुत जादा popular है लोग इसको enjoy करते है benefits of using Snapchat दोस्तों पहला है it is an easy way to provide an experience तो लोग भयाँ पर मैंने इस आपको बताया लोगों को बहुत अच्छा लगता है जो कि आप देखेंगे जब हम आप उसकी features और पुरे बोस्तों सिखाएंगे दूसरा है दोस्तों you can use geo filters विजाए बहुत सारे लग-लग तरीपी filters है जिनका आप यूज कर सकते हूं तीसरा है दोस्तों consumers can communicate directly with companies तो जो consumers हैं ये individuals हैं वो companies से direct communicate कर सकते हैं you get to see who is watching your snaps आप देख सकती होगी आपके snaps है pictures form देख रहा है पांचमा है Snapchat collects the snaps from specific events to create singular stories Snapchat आपके snaps हैं ये images हैं उनको collect करता रहता है और आप उसे एक singular story बना सकते हो collards बना सकते हो उसको event create कर सकते हो जो कि आपकी यादे हैं और हर विज़ों पसंद है चटा दोस्तों benefit है commercial content on Snapchat feels less interruptive और सात्वा feature है दोस्तों you can post content on Snapchat that you would not post anywhere else आपको दूसरी जगहों पर platform पर social media पर वैसे features नहीं मिलते 8 है दोस्तों it is easy to connect with the platform to get started तो बहुत easily आप इसको start कर सकते हो सभून सिखाएंगे कैसे करना आपको आगयाने वाली वीडियो में 9 दोस्तों benefit है content length is short and easy to consume on Snapchat बहुत short easily आप यहां पर चीजों को कर सकते हो content की length दोस्तों benefit है here is a useful discover feature included in Snapchat जैसे Instagram में explore का feature होता है वैसे Snapchat में discover का feature होता है वहां पर आपको नया content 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 creators का content देखने को मिलता है आप नहीं चीज़ें explore कर सकते हैं अब हम दोस्तों बात करते हैं कि आप क्या सीखोंगे इस तोस्तों कर सकते हो क्योंकि यह आपको help करेगा personal level में भी एक course और आपको अगर बिजनेस परफिस के लिए यूज करना है तो उसमें भी आपको help करेगा तो दोस्तों second how to set up profile आप कैसे अपनी Snapchat पे profile set up करोगे how to choose aftar जो एक feature है जिसे ad story, how to find friends, who can contact you, view your story, view your location, how to block after look your snap will not visible, how to create ad account, how to run ads on Snapchat Snapchat पे भी दोस्तों आप ads run कर सकते हैं तो business के लिए how to add billing, how to make groups on Snapchat तो दोस्तों यह बहुत ही amazing course होने वाला है पूरा देखिएगा और इसके अंदर आप individual level पे चीज़े सीखोगे और professional level पे उसका नगले चीज़े सीखोगे, thank you दोस्तों उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा अगर पसंद आया अगर आप digital marketing services हमारी agency से लेना चाहते हो तो आप हमारी website marketingfundas.com पर जा सकते हो यह आप digital marketing coaching लेना चाहते हो direct मुझ से हमारी expert team से तो आप हमारी दियोए नमबरों पर call कर सकते हो यह website पर भी जा सकते हैं दोस्तों इसके साथ साथ अगर आप latest update लेना चाहते हो digital marketing के तो आप हमारे social media accounts को follow कर सकते हो thank you for watching marketing fundas